और हमारे साथ समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर अबू आसिम आजमी इस वक्त लाइव जुड़ चुके हैं। अबू भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपने समय निकाला Desh Nahi Jhukne Denge के लिए, News18 India के लिए।
शुक्रिया साहब।
ये धमकी मतलब समझ नहीं आ रहा, Rafiq Ansari क्या कहना चाह रहे हैं अबू भाई?
बिल्कुल बिल्कुल।
आपके विधायक हैं मेरठ से, वो कह रहे हैं हिंदू गर्दी मचा रखी है। हिंदू गर्दी यूपी में हिंदू गर्दी मचा रखी है पांच साल से।
नहीं नहीं, देखिए ऐसे ऐसा है ना कि नहीं नहीं ऐसा है ना कि जो लोग हिंदुत्व के नाम के ऊपर बात करते हैं, हिंदुत्व के, हिंदुत्व से कोई किसी को नफरत है तो समझता हूँ वो गलत इंसान है। लेकिन हिंदुत्व के नाम पर किसी को पकड़ करके दाढ़ी काट ली जाए और उसको कहा जाए तुम जबरदस्ती अपने पैगंबर को, अपने अल्लाह को गाली दो और तुम तुम जो है जय श्री राम का नारा लगाओ। अगर कोई मुसलमान किसी हिंदू को पकड़ के कहता है अल्लाह अकबर का नारा लगाओ तो दोनों की मुखालफत होना चाहिए। बिल्कुल नहीं।
ठीक
ये देखिए धर्म अपना अपना होता है। मैं समझता हूँ कि ऐसी कोई बात हो जिससे किसी के धर्म के ऊपर कहीं ठेस पहुंचती है तो मैं समझता हूँ ये सारी चीजें बिल्कुल गलत है। देखिए ये देश जो है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का देश है। जब अठारह सौ सत्तावन की गदर हुई थी और बलिया से मंगल पांडे जी ने इसकी अलग जगाई थी, आग फूकी थी आज़ादी की लड़ाई की, तो सबसे पहला किसी ने नेतृत्व किया था, उनका नाम था बहादुर शाह जफर, झांसी की रानी। सब हिंदू मुस्लिम मिलकर इस देश में रहते हैं।
ठीक बात।
तो ये ऐसी बातें कि बस हिंदुत्व के नाम पर अखिलेश जी ने हज हाउस बनाया और हमने ये बनाया, अरे क्या है ये देश 20% अगर मुसलमान है वहां पर तो उनको उनका हक मिलना चाहिए, हिंदू हिंदू हक मिलना चाहिए और सब एक दूसरे से मिल के रहना चाहिए। ये हमारे देश की वो है।
नहीं, लेकिन ये ये आपके एमएलए हैं सर, अबू भाई आपके एमएलए हैं समाजवादी पार्टी के Rafiq Ansari, मतलब आप कह रहे हैं Rafiq Ansari ने गलत कहा,
और ये राजनीति में इस सब चीजें लाने की जरूरत क्या है? नहीं नहीं, उनका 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 नहीं, उनका मतलब क्या मुझे मैंने सुना नहीं है उनका मतलब क्या, मैं उनसे पूछूं तो सही। लेकिन क्या ये जो मैं कह रहा हूँ ना, हिंदुत्व के नाम पर जो जो देश के अंदर जो इस तरह से नफरत फैलाई जा रही है, वो वो लोग हिंदुत्व के नाम का जो है ना सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल करके मैं समझता हूँ धर्म को बदनाम करते हैं ये लोग। हिंदुत्व का मतलब ये नहीं है कि, कि, कि मुस्लिम हिंदू को अलग कर दो। हिंदुत्व का मतलब है कि एक साफ सुथरी सरकार हो जहां शेर और बकरी एक साथ पानी पिए, सबको इंसाफ मिले, ये ये हिंदुत्व का मतलब है।
तो ये हिंदू गर्दी, मतलब Rafiq Ansari ने जो हिंदू गर्दी शब्द, ये शब्द गलत है ना, मतलब आप मेरे साथ हैं, हिंदू गर्दी शब्द गलत है, मतलब गुंडागर्दी होता है।
नहीं नहीं, मैं अब देखिए, मैं जब तक मैं उनसे बात नहीं कर, देखिए सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं सुनिए ना, देखिए सुनिए सुनिए, देखिए सुनिए सुनिए भाई साहब, देखिए मैंने उन्नाव में एक भाषण किया और कई ये पचास जगह मैंने भाषण किया।
ये अगर ऐसे लोग हैं तो गुंडे लोग हैं, ये गुंडागर्दी करते हैं, हिंदू गर्दी नहीं समझ आया अबू भाई। जी जी, हाँ जी,
मैंने कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि अपना लीडर बनाओ, अपनों को वोट दो, गैरों को वोट मत दो। इस और मैंने कहा कि वो पंद्रह परसेंट हैं, और ये पचासी परसेंट है। अगर ये पचासी परसेंट के लोग इकट्ठा होने की बात करते हैं तो पंद्रह परसेंट लोग अगर इकट्ठा की बात करें, दोनों एक ही तरह के लोग हैं। हम पचासी, पंद्रह, सौ परसेंट के लोग इकट्ठा रहना चाहिए। तो मैंने क्या दिखाया टीवी पता है कि Abu Azmi ने कहा कि पंद्रह परसेंट के लोग इकट्ठा हो जाएंगे तो अस्सी परसेंट के लोगों के साथ इस तरह की करेंगे, भाग जाएंगे। अरे फालतू बातें, उसको कहीं से कहीं से आ, कट पेस्ट करके करना, ये सब गलत बातें हैं।
नहीं नहीं, फालतू नहीं है अबू भाई, आपका स्टेटमेंट भी है मेरे पास, अगर आप मुझे इजाजत दे मैं पढ़ दूं आपका स्टेटमेंट।
मैं जब तक मैं जब तक सुनिए नहीं आए,
आपका स्टेटमेंट भी है पूरे।
हाँ पढ़ पढ़ दीजिए, पढ़िए पढ़िए पढ़िए, बिल्कुल पढ़िए।
आप कितने हो? पंद्रह परसेंट, वो कितने हैं? चौरासी परसेंट। ये बीजेपी के भेजे हुए लोग हैं जो मुसलमानों पर दबाव बनाने का सपना देख रहे हैं।
हाँ
अगर आप पंद्रह परसेंट इकट्ठा हो जाएं तो लोग चुनकर नहीं आएंगे। ये पंद्रह पचासी तो आप भी कर रहे हैं, फिर आपके नाहिद हसन भी कर रहे हैं, आपके Rafiq Ansari भी कर रहे हैं, आपके आदिल चौधरी भी कर रहे हैं।
नहीं नहीं मैं नहीं कर रहा हूं, मैं नहीं, मैं सुनिए सुनिए, वो लोग सुनिए, मैं वो कर रहा हूं जो लोग दलाली कर रहे हैं ना बीजेपी की, और आकर के एक तरफ का वोट काट करके बीजेपी को फायदा पहुंचाते हैं और जा जा के इलाकों में अलगाव की बात करते हैं। मैं उनसे कह रहा हूं तुम पंद्रह परसेंट, तुम्हारी हैसियत क्या है? हम पचासी परसेंट के लोगों के साथ रहो तब कुछ कर सकते हो। मैं ये बोल रहा हूं, उस बात को ऐसा कटिंग करके बोलना, मैं तो अच्छा मैं सुनिए सुनिए मैं ये भी बोल रहा हूं कि मुसलमानों तुम्हारा संविधान है, सुनिए तुम्हारा संविधान है, हुजूर सल्लल्लाहु रसूलुल्लाह का फरमान है कि तुम्हारा पड़ोसी अगर तकलीफ में है और तुम मुसलमान हो, आधी रात को तुमने उसको खून नहीं दिया तो तुम मुसलमान नहीं हो, तुम हिंदुओं के साथ खड़े रहो।
नहीं नहीं, पंद्रह परसेंट इकट्ठे हो जाओ।
ये तो आप दिखाते नहीं कभी, ये कोई दिखाता नहीं है।
दे, देखिए सुनिए, नहीं नहीं, आप आप आपको बोलने के लिए बुलाया है, आप इसलिए बोल, आप सारी चीजें बोल रहे हैं ना, आपको ऐसा तो है नहीं सब लाइव जा रहा है, आप जो बोल रहे हैं सब जा रहा है, जो आप अच्छा बोल रहे हैं वो भी लाइव जा रहा है, लेकिन पंद्रह परसेंट इकट्ठे हो जाओ।
बात को तोड़ो मरोड़ के भेज करना ये अच्छी बात नहीं है।
आपके अबे मेरा एक बार सवाल अगर आप सुन लें, अगर अबू भाई पंद्रह परसेंट इकट्ठे हो जाओ, ये आपने कहा।
नहीं, अच्छा नहीं दिखाते ना भाई। हाँ।
आपके Rafiq Ansari कह रहे हैं कि हिंदू गर्दी मचा रखी है। कोई अगर कहता मुस्लिम गर्दी मचा रखी थी, जब अखिलेश सरकार में मार्च 2012 से मार्च 2017 तक 815 दंगे हुए, एक सौ बानवे लोगों की मौत हुई, और अगर ये कोई कहे कि मुस्लिम गर्दी मचा रखी थी तो आपको बुरा लगेगा ना, मुस्लिम गर्दी मचा रखी थी।
मैं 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 दोनों जो भी धर्म का नाम लेता है एक दूसरे को बदनाम करता है, मैं दोनों की निंदा करता हूं। और आप फिर कह रहे हैं कि मैंने कहा पंद्रह परसेंट इकट्ठा हो जाओ, मैंने कहा पंद्रह परसेंट इकट्ठा हो जाओगे तो भी कुछ नहीं कर सकते तुम लोग, तुम पचासी परसेंट साथ रहो। आप बात क्यों नहीं दिखा?
ये पंद्रह पचासी करना ही क्यों है अबू भाई, पंद्रह पचासी करना ही क्यों है?
मैं पागल हूं क्या? मैं इस तरह की बात करूंगा? मैं इस देश में रहता हूं, कभी नहीं
आरोप लग, आप लोग कहते हैं कि बीजेपी वाले सांप्रदायिक बना रहे हैं।
मैं नहीं कर रहा हूं। जो लोग कर रहे हैं मैं उनको जवाब दे रहा था।
पंद्रह पचासी, योगी ने अस्सी बीस कहा।
जो लोग ये कर रहे हैं, मैं जो लोग इस देश में ये करके मुसलमानों को अलग करना चाहते हैं, मैं उनको समझा रहा हूं कि ये बंद करो तुम लोग, ये इस देश की सभ्यता है हिंदू मुस्लिम साथ में रहने की।
ये Rafiq Ansari को समझा रहे हैं आप, अपने एमएलए को समझा रहे हैं आप, समझा दीजिए एक बार, आपकी बात शायद सुनेंगे।
मैं सबको समझा रहा हूं, मेरा एमएलए कोई भी हो, कभी भी अलगाववादी की बात इस देश में मत करना।
आप सीनियर लीडर हैं, समाजवादी पार्टी के विधायक को समझा रहे हैं, Rafiq अंसारी को समझा दीजिए एक बार, Rafiq अंसारी अपने विधायक को समझा दीजिए एक बार।
मैं मैं सबको समझा रहा हूं, अगर यदि कोई व्यक्ति, मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम मेरे विधायक ने क्या बोला है, उसका मतलब क्या है, मैं सबको समझा रहा हूं, इस देश में कोई भी व्यक्ति हो, अलगाववादी बात नहीं करना चाहिए।
मैं सुनवा सकता हूं आपको अगर आप मुझे नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जब प्रधानमंत्री कह रहे थे कि ये बदला लेने के लिए आएंगे सत्ता में, तो मतलब, और योगी ने कहा 80-20, वो कह रहे हैं कि आपके नेताओं को टिकट, जिन लोगों को टिकट और उनके बयान, प्रधानमंत्री के बयान को सही साबित करते हैं कि बदला लेंगे, हिंदू गर्दी मचा रखी है, भूस भर देंगे। नाहिद हसन, अब सुनिए ना सर, अगर आप मुझे मौका दे रहे हैं, नाहिद हसन आपके विधायक है ना, नाहिद हसन, नाहिद हसन के लोग बोलते हैं कि भूस भर देंगे।
जी हाँ, जी हाँ,
आदिल, आदिल चौधरी आपके विधायक, वो बोलते हैं कि हम सबक सिखा देंगे। अब ये एक और Rafiq Ansari बोल रहे हैं कि हिंदू गर्दी मचा रखी है। तो, तो ये सारा तो ये तो क्लियर हो रहा है सर कि योगी जी ने 80-20 कहा और आप कर रहे हैं।
मैं जब मेरे स्टेटमेंट को नहीं, सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, इसी लाइन में मेरा नाम भी आप ले रहे हैं कि 15% इकट्ठा हो जाओ।
जी जी,
मैंने लाइफ में कभी 15% इकट्ठा होके कुछ करो ऐसा कहा ही नहीं है। अगर कोई कह दे तो मैं जिंदगी भर के लिए राजनीति छोड़ने को तैयार हूं।
अगर हम सुना सकें अबू आसिम आजमी का बयान, अबू भाई को पीसीआर में रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर हम अबू आसिम आजमी का ही बयान सुना दे, पहले सुना देते हैं, पूरा सुनाऊंगा।
सुनिए सुनिए, आप पूरा बयान सुनाइए ना, पूरा बयान नहीं, आप, आप 10 मिनट का बयान सुनाइए, 10 मिनट्स का, दस, 10 मिनट का बयान नहीं, आप एक मिनट सुना, 10 मिनट का बयान सुनाइए, 10 मिनट का
अबू आसिम आजमी 15% इकट्ठे हो जाओ आपने कहा, एक बार सुना देते हैं अबू भाई, सुना देते हैं एक बार, सुना देते हैं। अब द, नहीं, आपने कहा था ना 15% इकट्ठे हो जाओ, कहा था ना आपने,
क्या करो, उसके बाद क्या करो, उसके बाद क्या करो,
नहीं, नहीं आ, तो फिर 15-85 आप कर रहे हैं ना, आप क्या मैसेज दे रहे हैं? जो प्रधानमंत्री कह रहे हैं बदला लेंगे, सत्ता में आएंगे तो हिंदुओं से बदला लेंगे, हिंदू गर्दी मचा रखी है।
मैं नहीं कर रहा हूं। अरे भाई देखिए, आप अगर, अगर आप सुन, अगर आप सुन, अगर आप, अगर आप सिर्फ पोलराइजेशन के लिए मेरा स्टेटमेंट लेना चाहते हो तो फायदा नहीं बात करके, और अगर आप इस देश के अंदर अमन शांति चाहते हो तो मेरी बात सुनो।
पोलराइज तो आप कर रहे हैं अबू आसिम आजमी, पोलराइज तो Rafiq अंसारी कर रहे हैं, आदिल चौधरी कर रहे हैं।
नहीं नहीं, अगर आप पोलराइजेशन करना चाहते हो, बातों को तोड़ मरोड़ करके बीजेपी को एक रास्ता दिखाना चाहते हो, तो फिर कोई फायदा नहीं मेरे चिल्ला करके।
चलिए मैं सुनवा दूं, अगर आपको लग रहा है मैं गलत या आप गलत, अभी जनता तय कर लेगी सर, सुना देता हूं मैं।
मैं कह रहा हूं कि मैंने जिंदगी में कभी 15% अलग होने की बात किया ही नहीं है।
चलिए आपने नहीं करी है, मैं कह रहा हूं करिए, सुना देते हैं एक बार। अबू भाई आपके लिए भी आसानी, मेरे लिए भी आसानी, जनता तय कर लेगी, सुना दीजिए।
सुनाइए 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 सुनाइए
पीसीआर बाइट निकल गई, बयान आ गया, बयान आ गया, सब रिकॉर्ड है सर, डिजिटल है सब दुनिया, सुना दीजिए एक बार, सुना दीजिए एक बार।
सुनाइए सुनाइए।
सब मुसलमान एक हो जाओ पूरे देश में। चलो मैंने माना पूरे देश में मुसलमान इकट्ठा हो जाओ। कितने परसेंट? पंद्रह परसेंट। वो कितने हैं? पचासी परसेंट।
पूरे देश के मुसलमानों एक हो जाओ, हम कितने हैं 15%, वो कितने हैं सर, ये वो कौन है 85, हम हैं 15। अबू भाई बताइए अब,
<laughs> वाह वाह वाह, क्या मतलब निकाला आपने, वाह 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 वाह, तालियां बजा के स्वागत करता हूं मैं आपका।
हैं?
क्या मतलब निकाला आपने। मैं कह रहा हूं कि कुछ लोग इस देश में 15% को अलग करना चाहते हैं और वो 85% हैं। 15% के लोगों अलग हो जाओगे तुम्हारी हैसियत नहीं देश में होगी, तुम 85 के साथ रहो और मिलके काम करो, ये मैं कह रहा हूं।
सारे मुसलमान एक हो जाओ,
और आप कह रहे हैं कि हम अलग हो जाओ, मतलब अगर इसी तरह से बातें, इसी तरह से बातें कट करके दिखाएंगे ना, तो मुझे लगता है कि फिर राजनीति, फिर, फिर, फिर जन, फिर जन, फिर जर्नलिस्ट का कोई मतलब नहीं रहा।
सारे मुसलमान दुनिया भर के एक हो जाओ, तुम कितने हो 15% हो, वो कितने हैं 85 हैं।
फिर मतलब यह है ना कि जितनी टी आप लोग हैं पूरे सब लोग किसी न किसी तरह से इस देश के अंदर पोलराइजेशन कर, गलत बात है।
अच्छा, जो 15% की बात करेगा वही जर्नलिस्ट है, जो 15% की बात करे, मैं 15-85 दोनों की बात कर रहा हूं, मैं जर्नलिस्ट नहीं हूं,
अगर आप मुझे उस लाइन में खड़ा कर रहे हो, मैं समझता हूं कि फिर सबके स्टेटमेंट की पूरी बात होना चाहिए।
मैं पूरा बयान। अच्छा चलिए मैं आगे बढ़ता हूं।
आपने टोपी लगाई है सर, लाल टोपी लगाकर बैठे हैं, इसी टोपी को प्रधानमंत्री रेड अलर्ट कहते हैं और इसी टोपी को yogi adityanath कहते हैं कि दंगों के लाल रंग से रंगी है लाल टोपी, और फिर ये बयान आ जाते हैं।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
अबू आसिम आजमी,
हम कहते हैं ये ये टोपी क्रांतिकारी की टोपी है, ये क्रांतिकारियों की टोपी क्रांति लाना चाहते हैं। जो लोग इस देश के अंदर गांधी जी के कातिल की मूर्ति बनाकर, मंदिर बना करके क्रांतिकारी कहेंगे, तो हमारे लाल टोपी का फर्ज होता है कि गांधी जी के कातिलों को, जो हिंदू मुस्लिम को लड़ाते हैं, जिन्होंने हमारे हिंदू भाई की लाशें जलाने के लिए लकड़ियां नहीं दी, शमशान में जगह नहीं और उसको गंगा जमुना में बहाना पड़ा, तो उसके खिलाफ ये लाल टोपी अगर लड़ने उतरी है तो क्या गलत बात है?
हिंदू गर्दी गलत शब्द था। चलिए बस इतना ही आज के लिए। बस बता दीजिए, हिंदू गर्दी अगर शब्द इस्तेमाल किया वो गलत शब्द है।
मैं नहीं कह रहा हूं गलत है, आप पर पहले उसका पूरा स्टेटमेंट आना चाहिए।
हिंदू गर्दी सुना देता हूं मैं, मैं वो भी सुना देता हूं रफ, Rafiq Ansari जी को भी। अबू भाई इसमें ही क्या बात, पीसीआर हम सुना सकते हैं Rafiq Ansari का बयान? Rafiq Ansari का बयान भी सुना दीजिए, सुना दीजिए।
अब आप मेरा बयान जब इस तरह कोट कर रहे हैं तो मुझे कोई सुनना नहीं।
नहीं नहीं, Rafiq Ansari का भी बयान।
मेरे बयान को अगर आप ये कहेंगे तो मुझे अफसोस होगा कि जिस जिस व्यक्ति ने अपनी जिंदगी भर, जिस व्यक्ति ने जिंदगी भर सांप्रदायिकता के खिलाफ लड़ा, हिंदू मुस्लिम एकता के लिए पूरी ताकत के लड़ा, आप उसके स्टेटमेंट को दिखाओगे हिंदू के खिलाफ, मैं समझता हूं कि फिर कोई इंसाफ नहीं करते आप लोग।
अब आप, अब आप क्यों डर रहे हैं? सुनिए ना, हिंदू गर्दी, मैं कहूं मुस्लिम गर्दी मचा रखी है तो आपको बुरा लगेगा, सुना दीजिए हिंदू गर्दी। सर गुंडों को हिंदुओं से क्यों तुलना करना? सुना देता हूं, आपके विधायक है सर, आपके माननीय हैं, आपके एमएलए हैं, सुना दीजिए एक बार,
बिल्कुल नहीं। आप बात को कट, आप दस मिनट का
कहना चाहता हूं दोस्तों, इन पांच साल के अंदर पूरी हिंदू गर्दी मचाई उन्होंने, हर थाने में हिंदू गर्दी मचाई है।
सुना दीजिए एक बार, सुना दीजिए अबू आसिम आजमी को सुना दीजिए
मैं कहना चाहता हूं दोस्तों, अगर ये सरकार बन गई ये तो गुंडा हो जाएगा, ये तो बदमाश हो जाएगा। मेरठ के अंदर साथियों, मेरठ के अंदर दोस्तों यकीन मानिए, मेरठ का नौजवान, मेरठ का मुसलमान कभी दबा नहीं है किसी से। लेकिन साथियों, इस सरकार ने आपको दबाने का काम किया, आपको कुचलने का काम किया, आपको खत्म करने का काम किया। दोस्तों,
एक बार फिर से सुना दीजिए वो हिंदू गर्दी शब्द एक बार फिर से। मुझे शब्द से
साल के अंदर पूरी हिंदू,
नहीं, मैंने सुन लिया, मैंने सुन लिया, मैंने
आपत्ति है और कुछ नहीं। हिंदू गर्दी सुन लिया, सुन लिया, सुन लिया।
हर थाने में हिंदू, इन पांच साल के अंदर पूरी हिंदू गर्दी मचाई उन्होंने, हर थाने में हिंदू गर्दी मचाई है।
अबू भाई हिंदू गर्दी शब्द गलत है ना? ऑडियो बंद है, ठीक है। अब अबू आसिम आजमी बोलेंगे, हो गया, Rafiq Ansari का हो गया।
मैं कहना चाहता हूं।
खुली निंदा करता हूं।
अबू आसिम आजमी आप बोलिए, हिंदू गर्दी शब्द गलत है ना? हिंदू गर्दी शब्द गलत है ना? गुंडागर्दी होती है, हिंदू गर्दी क्या होता है?
मैं कह रहा हूं जो भी व्यक्ति, बिल्कुल जो भी व्यक्ति हिंदू मुस्लिम करेगा, जो लोग ये कहेंगे 20 लाख मुसलमानों को मार देंगे और हम सफाई अभियान करेंगे, इस देश को हिंदू राष्ट्र बना लेंगे, मैं सबकी निंदा करता हूं।
हाँ जी, जो भी नहीं है आपका विधायक है, ये आपके माननीय विधायक हैं। आप बोलिए Rafiq Ansari ने गलत कहा।
नहीं नहीं, मैं मैं बिना Rafiq Ansari से बात किए कैसे कह सकता हूं? मैं कह रहा हूं कि अगर Rafiq Ansari ने हिंदू के खिलाफ कोई बात किया या अलगाव की बात किया तो मैं बिल्कुल उसके खिलाफ हूं।
सर हिंदू गर्दी शब्द गलत है ना? हिंदू गर्दी शब्द सही या गलत?
नहीं, मुझे नहीं मालूम कि उसका मतलब क्या। आप, आप जब मेरे स्टेटमेंट को आप ऐसा बता रहे हैं तो मैं आपको कुछ जस्टिफाई नहीं कर सकता।
अच्छा चलिए, मैं अगर मैं आपसे बोलूं, अब अगर मैं आपसे बोलूं कि मुजफ्फरनगर दंगा हुआ, इतने दंगे हुए 2012 से 17 में, आप लोगों ने मुस्लिम गर्दी मचा रखी थी, तो गलत होगा ना? नहीं बोलना चाहिए ना मुस्लिम गर्दी?
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत, या मुस्लिम हो या हिंदू हो, कोई अलगाववादी बात जो भी करेगा वो गलत होगा।
तो फिर हिंदू गर्दी गलत, बस बात खत्म। हम हम दोनों एक साथ हैं अबू भाई, हिंदू गर्दी गलत, ठीक।
देखिए देखिए ना, जो जो मुजफ्फरनगर में दंगे हुए थे ना, सबके मुकदमे हुए थे, क्यों उठा लिए गए? अगर उन्होंने की गलती नहीं थी, मुकदमे हुए तो, तो जाते कोर्ट से साफ निकल के आते।
अबू आसिम आजमी, हिंदू गर्दी, हिंदुओं को गुंडों से तुलना करेंगे, हिंदू दंगाई गुंडा, गुंडागर्दी होता है, हिंदू गर्दी क्या होता है अबू भाई?
अरे भाई आप, ये आप तो,
अभी आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, हम सब एक साथ हैं, मिलकर हैं, पचासी पंद्रह हम सब साथ हैं। आप बोलिए ना खुलकर, आप तो बड़े नेता हैं, समझाइए क्या करते हैं आपके विधायक, समझाइए उनको हिंदू गर्दी।
मैं क्या करूं, मैं जब तक मैं सुनिए, मैं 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 मेरे स्टेटमेंट पर अगर आप लोग ये कह सकते हैं कि 15% को इकट्ठा हो जाओ, 85 क्या करेंगे, इस तरह की बातें करेंगे, तो मैं समझता हूं कि इससे बुरी बात कोई हो ही नहीं सकती है।
आप नहीं बोलेंगे हिंदू गर्दी गलत है
मेरे साथ 24 घंटे हिंदू भाई रहते हैं, मेरी सिक्योरिटी में हिंदू भाई रहते हैं, मेरे पार्टनर बड़े बड़े हिंदू लोग हैं, हम धंधा बिजनेस साथ करते हैं, और हम, हम ये अल्फाज ऐसा सुनेंगे तो क्या फायदा, क्या होगा?
और फिर आपके विधायक बोलते हैं हिंदू गर्दी मचा रखी है, तो मतलब हिंदू गर्दी मचा रखी है।
मतलब इंसान, इंसानियत ही खत्म हो जाएगी दुनिया से।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद अबू आसिम आजमी। यही आपसे उम्मीद थी, आप Rafiq Ansari को समझाइए और आप भी उनके खिलाफ बोल रहे हैं कम से कम कि ये शब्द गलत है, हिंदू गर्दी, ये नहीं बोलना चाहिए।
धन्यवाद भाई साहब, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद अबू आसिम आजमी
जो भी व्यक्ति ऐसा बोलेगा उसके खिलाफ हूं।
जी।
चलिए ठीक है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।